हेलो गाइस, मैं हूं AMIT SIWAAN एंड हम इस वीडियो में कट ऑफ के बारे में बात करेंगे जो भी अभी सब इंस्पेक्टर इन्फोर्समेंट का एग्ज़ाम हुआ है उसके बेस पे। सो, पहले हम बात करते हैं इंग्लिश में लोगों ने काफ़ी स्कोर किया होगा। यहाँ पे यहाँ पे आपको अराउंड 20 क्वेश्चन देखने को मिले होंगे और उसमें 10 टू 13 लोगों 13 क्वेश्चन हैं जो लोग अटेम्प्ट कर पाए होंगे। सो, इंग्लिश में हम टारगेट कर सकते हैं 13 क्वेश्चंस को यहाँ पे। एंड जो सेकंड पार्ट स्टार्ट होता है यहाँ पे, जो जीके का पोर्शन स्टार्ट होता है 20 के बाद, ट्वेंटी फर्स्ट से लेके, जैसे मैंने बताया था आपको स्कीम्स पूछी जाती हैं एग्ज़ाम में, तो स्कीम के ऊपर भी क्वेश्चन था। और एक क्वेश्चन जैसे कि चाइल्ड सेक्स रेशियो जो कि CHANDIGARH की जीके के बारे में था, तो क्वेश्चंस ऐसे आ रहे हैं। और इन्वेंशन भी आई थी, स्कीम्स पूछी गई थी। और जैसे कि पहले ही बताया था मैंने कि स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली को काफ़ी ज़्यादा टारगेट किया गया है। आप थर्टीथ क्वेश्चन देख सकते हो, यहाँ पे भी क्वेश्चन पूछा गया था। काफ़ी ब्रॉड सेक्शन हो जाता है लेकिन यहाँ से क्वेश्चन आ रहे हैं। और जो इन्वेंशन है लाइट बल्ब के बारे में, उनके जो साथ थे उनके बारे में पूछा गया है। और जो हार्मोन रिलेटेड, ये क्वेश्चन भी हार्मोन रिलेटेड है बायोलॉजी का, तो हार्मोन से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। आगे हम बात करते हैं, जैसे ये जीके के क्वेश्चंस हैं, इसमें आप 20 क्वेश्चंस हैं ये, इसमें से सारे अगर क्वेश्चंस देखेंगे तो आप 10 से 12 क्वेश्चन हो सकता है कि आप सही कर सकते हैं उसमें, इस पोर्शन में। जैसे कि एपीजे अब्दुल कलाम को मोस्ट ऑफ द लोगों को पता है कि वो कहाँ, कब से कब के बीच में उन्होंने अपना कार्य किया था। और जैसे मैंने लास्ट टाइम भी बताया था, जो पार्ट्स ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन है वो काफ़ी इम्पोर्टेंट है और एग्जाम में डायरेक्ट पूछा जा रहा है, तो उसका एक क्वेश्चन था इसमें पार्ट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन में। एंड आगे हम देखते हैं, बाद में हम बात करते हैं, जैसे ये जो इंडियन नेशनल कैलेंडर है, शायद कुछ लोग ही इसे अटेम्प्ट कर पाए होंगे और कुछ लोग इसको जानते हैं कि फेसबुक क्रिएटर हैं जो 5 लोग थे उनमें से ही कुछ क्वेश्चंस हैं, तो ऐसा भी क्वेश्चन देखने को मिला। जो रीजनिंग पोर्शन है एंड मैथमेटिक्स है, तो कुछ लोगों ने अपने आइडियाज़ शेयर किए थे या फिर उनकी एक्सपीरियंस उन्होंने अपना बताया था कि काफ़ी मॉडरेट था, काफ़ी टाइमिंग लगा, 30 से 40 मिनट उनका स्पेंड हुआ यहाँ पे। सो इस बीच आप 30 के अराउंड क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर पाए होंगे।
इसमें 35 क्वेश्चंस थे मैथ्स एंड रीजनिंग के दोनों को मिला के। सो जो 35 क्वेश्चंस हैं उसमें मैं आपसे एक्सपेक्ट करता हूं कि आपने 35 क्वेश्चन सही किए होंगे, जब ही यहाँ पे आ, आपका नाम हो सकता है, बिकॉज बहुत कम सीट्स हैं इस एग्ज़ाम में। आगे जैसे कि कंप्यूटर के थोड़े टिपिकल क्वेश्चंस थे एंड हम एक्सपेक्ट किया जा सकता है कि जो अगर 15 क्वेश्चंस हैं, जैसे कि 75 से स्टार्ट होके 76 से स्टार्ट होके 90 तक यहाँ तक जा रहे हैं, तो इसके बीच आप 10 से 11 क्वेश्चंस कर सकते हैं सॉल्व, क्योंकि आपकी अगर बेसिक नॉलेज है एंड काफ़ी क्लियर आइडिया है आपको कंप्यूटर के बारे में और जो भी वर्डिंग्स आप जानते हो, अगर आपने क्वेश्चंस को अच्छे से पढ़ा होगा, अटेम्प्ट किया होगा, तो इन क्वेश्चंस को आप कर पाए होंगे। आगे हम बात करते हैं जो कि स्टेटिक पोर्शन था वो काफ़ी इजी था, पॉलिटी डाला गया था और पॉलिटी में भी काफ़ी इजी चीज़ें थी, जैसे प्रेसिडेंट जो होते हैं वो बहुत इम्पोर्टेंट रोल होता है, तो उसका डायरेक्ट क्वेश्चन था। और जो राइट टू एजुकेशन है उसके ऊपर डायरेक्ट क्वेश्चन है कि कौन सा क्लोज भी पूछा हुआ है, तो थोड़ा सा टिपिकल मान सकता हूँ, बट मुझे नहीं लगता कि किसी को आइडिया नहीं होगा इसका। सो ये भी क्वेश्चन ईजी था। हाँ, फंडामेंटल ड्यूटीज़ में आ, सभी को पता है कि कास्ट टू वोट नहीं होता है इसमें, सो वो एक क्वेश्चन था यहाँ पे। तो अगर सभी क्वेश्चंस की बात करूँ तो इसमें टिपिकल क्वेश्चन थोड़ा बहुत बनता है, तो वो ई डब्ल्यू एस से बनता है, इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन। हो सकता है कि लोगों को डाउट हुआ वो 101 है या 103 है। और एक क्वेश्चन आप जो शेड्यूल 8 है कि भाई इनमें कौन सी लैंग्वेज नहीं है, भोजपुरी नहीं है, सो इसमें भी हो सकता है लोगों को डाउट रहा हो। बाकी ऐसे कोई भी क्वेश्चंस नहीं थे स्टेटिक पोर्शन में जो कि इन्फोर्समेंट से इन्फोर्समेंट टॉपिक से रिले रिलेटेड थे। So after watching all the things, सारी चीज़ों को अगर ध्यान में रखते हुए अगर हम आइडिया लगाएं तो आप 63 से एक्सपेक्ट कर सकते हो कि 63 से स्टार्ट होके 74 तक फाइनल कट ऑफ आपको मिल जाएगी। मतलब जो लोग 70 ऊपर स्कोर कर रहे हैं ना, तो वो एक बहुत अच्छा स्कोर है। एंड हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि यहाँ पे 63 से कट ऑफ स्टार्ट होगी एंड 75 तक ही जा सकती है। एंड uh, मेरा आइडिया यही है। आप इंग्लिश में अप्रोक्स थर्टीन क्वेश्चन किए होंगे, जीके में आपने ट्वेल्व क्वेश्चन किए होंगे एंड जैसे कि कंप्यूटर दस क्वेश्चन तो आप अटेम्प्ट कर ही पाए होंगे और रीजनिंग में और मैथ्स में आपने थर्टी क्वेश्चन किए होंगे, तो ये नियर बाई आपको सेवेंटी फोर का स्कोर दे रहा है। तो हम आइडिया लगा सकते हैं जो स्टेटिक पोर्शन है वो तो किसी का मुश्किल से एक दो क्वेश्चन गलत हुए होंगे, क्योंकि लास्ट के टेन क्वेश्चंस काफ़ी इजी थे, तो हो सकता है कि काफ़ी लोगों के टेन के टेन ही सही हों। तो मैं मेरा आइडिया यही है कि जैसे कि छः सीट्स हैं तो उसके बिहाफ पे हो सकता है कि आपकी यहाँ पे कट ऑफ सेवेंटी प्लस हो, फाइनल कट ऑफ, तो सेवेंटी प्लस लोगों का स्कोर हो सकता है इस एग्ज़ाम में। यहाँ पे सिक्सटी थ्री से आइडिया लगाया जा सकता है, सिक्सटी थ्री टू सेवेंटी फाइव। मेरा यही आइडिया है। मैंने कुछ लोगों से बात की थी, उनका भी कुछ स्कोर इसी बीच है, तो we can expect it. So thank you for watching this video and giving your time. Meet you in the next one.